नमस्कार दोस्तों, मैं हूं धीरज और स्वागत करता हूं आपका स्टडी डॉट कॉम के इस ट्यूटोरियल में। आज की इस क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं बिहार बोर्ड क्लास ट्वेल्व के हंड्रेड मार्क्स हिंदी का एक चैप्टर जिसका नाम है अधिनायक और यह लिखा हुआ है रघुवीर सहाय जी के द्वारा। ओके भाई, तो सबसे पहले हम लोग हमेशा की तरह देखते हैं चैप्टर में लेखक के बारे में। ओके, लेकिन अभी चैप्टर को शुरू करने से पहले हम लोग अधिनायक जो शब्द है इसका मीनिंग जानेंगे। ठीक है, आपने एकदम से जैसे ही अधिनायक शब्द मैंने कहा होगा या आपने पढ़ा होगा, वैसे ही आपके दिमाग में आया होगा कि अरे ये तो शब्द हमने कहीं सुना है और ये हम लोगों ने सुना हुआ है अपने राष्ट्रगान में। ठीक है, तो हमारा जो राष्ट्रगान है जनगण मन अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता। ठीक है, तो ये जो हमारा राष्ट्रगान है, इस राष्ट्रगान में ये जो शब्द आता है अधिनायक, इसी शब्द के ऊपर रघुवीर सहाय जी ने क्या किया है, व्यंग कसा है। ठीक है ना, व्यंग, व्यंग आप समझ में आता है ना आपको। देखो, अधिनायक जो शब्द है इसका मतलब होता है डिक्टेटर, या फिर आप ऐसा समझ लो कि इसका मतलब होता है, ठीक है, शासक, है ना। इसका मतलब क्या होता है, शासक। ओके, शासन करने वाला। और आज हम लोग जो हैं, आज हम लोग क्या है कि आज हम लोग स्वतंत्र हैं, आज हमारे देश में लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था है, मतलब यहाँ पूरी की पूरी जनता शासन करती है। यहाँ मालिक कौन है, जनता है। यहाँ हमारे ऊपर कोई शासक नहीं है, कोई राजा महाराजा नहीं है। ठीक है, लेकिन फिर भी जब भी हम लोगों का कोई राष्ट्रीय पर्व होता है, कोई राष्ट्रीय त्योहार आता है, जब भी पंद्रह अगस्त छब्बीस जनवरी हम लोग करते हैं, तो वहां पे हम लोग क्या जनगण मन अधिनायक जय है गाते हैं। इसी अधिनायक शब्द के ऊपर यहाँ लेखक ने व्यंग किया है और बेसिकली ये व्यंग जो है इस शब्द के साथ जो है ये टारगेट करता है किसको, नेताओं को। ठीक है, वैसे नेताएं जो जनता का हक खा जाते हैं, जो जनता के अधिकार को खा जाते हैं, उन नेताओं के ऊपर इस कविता को क्या किया गया है, इस शब्द को लेके टारगेट किया गया है। ठीक है ना, कि आज लोकतांत्रिक व्यवस्था में भी हम लोग अधिनायकों की गुणगान करते हैं। ठीक है, और जहां तक मैं समझ पा रहा हूं ऐसी ही कुछ स्थितियां हैं। ओके, तो चलो हम लोग इन सारी की सारी चीजों को डिस्कस करेंगे, लेकिन हमेशा की तरह सबसे पहले हम लोग जानेंगे लेखक के बारे में। लेखक का जन्म हुआ था 9 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस, ठीक है, और मृत्यु हो गई थी इनकी 30 दिसंबर उन्नीस सौ नब्बे में। जन्म इनका हुआ था लखनऊ जगह है, आपको पता ही है, उत्तर प्रदेश की जगह है ये। और पिता का नाम है हरदेव सहाय, ठीक है ना, हरदेव सहाय पेशे से शिक्षक थे।
लेखक जो है हमारे रघुवीर सहाय, इन्होंने एमए किया हुआ है, अंग्रेजी से किया हुआ था, ठीक है। और ये कहाँ से इन्होंने एमए किया था? इन्होंने एमए किया था लखनऊ विश्वविद्यालय से, ठीक है ना भाई। इनकी रुचि किस चीज़ में थी, मतलब इनका मन किस चीज़ में लगता था, ठीक है। तो इनकी रुचि थी संगीत सुनने में और फिल्म देखने में, ठीक है। आपकी भी कुछ रुचि होगी, कमेंट कीजिए आपका इंटरेस्ट किस चीज़ में है, और आप जिस चीज़ में इंटरेस्ट होगा उस चीज़ पे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा कि क्या वो इंटरेस्ट आपके लिए सही है या नहीं है। नाउ आगे बढ़ते हैं हम लोग भाई और वृत्ति की बात करते हैं। वृत्ति का मतलब होता है प्रोफेशन, ठीक है। रो-, ये इनका जो रोजगार था, ठीक है, ये क्या करते थे, तो ये करते क्या थे, पत्रकारिता करते थे, ठीक है, पत्रकार थे पेशे से, ओके, जर्नलिस्ट थे, और नवजीवन तथा नवभारत टाइम्स के लिए इन्होंने पत्रकारिता की हुई है। नाउ इनकी रचना की अगर हम बात करें तो ध्यान दीजिएगा, कविता, कहानी और निबंध तीनों अलग-अलग हमने लिखा हुआ है। सीढ़ियों पर धूप में, ये कविता भी है, कहानी भी है, निबंध भी है, तो ध्यान देना कि बड़ा ही इंपॉर्टेंट है ये सीढ़ियों पर धूप में। इसके अलावा आगे कविता है दूसरा सप्तक, ठीक है, आगे कविता है दूसरा सप्तक। इसके बाद अगला कविता है ओके आत्महत्या के विरुद्ध, है ना। ऐसे ही आगे है हंसो हंसो जल्दी हंसो, ये कविताएं हैं, ध्यान रखिएगा, याद कर लेना, पूछ देता है एग्जाम में कि हंसो हंसो जल्दी हंसो किसकी कविता है। ओके, लोग भूल गए हैं, ये भी कविता है इन्हीं की। ओके, नाउ कहानियों की बात करें तो कहानियां इनकी हैं रास्ता इधर से है, जो आदमी हम बना रहे हैं, ये कहानियां हैं, ठीक है। और निबंध इन्होंने लिखा हुआ है दिल्ली मेरा प्रदेश, एक और इन इनका निबंध है लिखने का कारण, और भी जो कुछ भी आप बुक से पढ़ लेना, ठीक है, बुक भी पढ़ा करो। ओके, अभी लॉकडाउन है तो पूरा एक बार बुक जो है आप जितना पढ़ सकते हो लाइन बाय लाइन पढ़ लो, ठीक है। नाउ आते हैं हम लोग अपने टॉपिक पे, हम लोग आते हैं एकदम लाइन बाय लाइन जो है इस पोएट्री का एक्सप्लेन करते हैं इस पोएट्री को। तो देखो ये पोएट्री जो है अधिनायक, ठीक है, जैसा कि मैंने बताया कि हमारा जो राष्ट्रगान है उसमें जो शब्द है अधिनायक, उसी शब्द को लेके ये सब कुछ लिखा हुआ है। तो चलिए पढ़ते हैं इसको। नीचे व्याख्या लिखी हुई है, अगर एग्जाम में आए ये लाइन तो लिख देना ऐसे ही जैसे मैंने लिखा हुआ है, कोई दिक्कत नहीं है। ओके, नाउ लिखा हुआ है राष्ट्रगीत में भला कौन वह, राष्ट्रगीत में भला कौन वह भारत-भाग्य विधाता है, फटा सुथन्ना पहने जिसका गुण हरचरना गाता है। ये हरचरना जो है ना भाई, पूछ देगा क्वेश्चन आपसे कि हरचरना कौन है, तो देखो ये हरचरना कोई नहीं है, ये एक साधारण सा इंसान है, ये कोई विशेष इंसान नहीं है, एक गरीब आदमी है, एक पीड़ित आदमी है, एक शोषित आदमी है, एक मिडिल क्लास फैमिली का ये व्यक्ति है। और जब भी पंद्रह अगस्त आता है, जब भी छब्बीस जनवरी आती है, तो ये हरचरना जो है उस अधिनायक का गुणगान करता है। हम लोग गाते हैं ना कि जन गण मन अधिनायक जय है, तो लेखक कहते हैं कि ये हरचरना जो है फटा सुथन्ना पहने, फटा सुथन्ना पहने का मतलब होता है कि फटे पुराने कपड़ों में, ठीक है ना। फटा सुथन्ना का सुथन्ना का मतलब होता है कि पुराने ढंग की ढीली ढाली हाफ पैंट, ठीक है, लिखा हुआ है आपके बुक में। तो ये फटा सुथन्ना पहने ये हरिचरना जो है, ये हरचरना पता नहीं किसका गुणगान करता है, पता नहीं हमारे राष्ट्रगान जो है हमारा उसमें कौन सा है वो भाग्य विधाता, ठीक है, लेखक कह रहे हैं, ओके, जिसका गुणगान हरचरना करता है। यहाँ पे कुल मिला के लेखक ने जो है टारगेट किया है उन लोगों को जो गरीबों का शोषण करते हैं, ठीक है, जो गरीब जो है जिनके चलते आज वो कष्ट में है, पीड़ित है, शोषित है, उन सभी जो सत्ताधारी वर्ग हैं, जो नेता वाले वर्ग लोग हैं, उन्हीं को यहाँ पे टारगेट किया गया है, ठीक है, हमारे हिसाब से जहां तक मैं इसको सोच पा रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे लेखक कहते हैं कि वही चीजें हैं जो अभी मैंने आपको बताई। आगे कहते हैं कि मखमल टमटम बल्लम तुरही, पगड़ी छत्र चंवर के साथ, तोप छुड़ाकर ढोल बजाकर जय जय कौन कराता है। लेखक कहते हैं कि पता नहीं ये कौन अधिनायक है जो मखमल का वस्त्र पहना हुआ है, टमटम पे सवार है। देखो ये सारी की सारी चीजें राजसी वेश होती हैं। राजा महाराजा जो लोग थे वो एकदम मखमल पे सवार, मखमल वाले कपड़े पहनते थे, घोड़े पे सवार होते थे। तुरही जो है एक तरीके का बाजा है, ठीक है, ओके। तो ये यहाँ सब कुछ जो है राजसी वस्त्रों का प्रयोग किया गया, जिसके आगे पीछे लोग एकदम भिड़े हुए हैं, एकदम लाइन लगाया हुआ है लोगों ने, मतलब चंवर डुला रहे हैं, ठीक है ना, आगे पीछे लोग कर रहे हैं, जिसके सिर पे छाता है, ओके। तो वही लेखक कहते हैं कि पता नहीं ये कौन है जो अपनी जय जयकार करवा रहा है, जिसकी जो है तोपों से सलामी दी जा रही है, पता नहीं ये कौन है, ठीक है, लोग जिसकी जय जयकार कर रहे हैं। पूरब-पश्चिम से आते हैं नंगे-बूचे नरकंकाल, सिंहासन पर बैठा उनके तमगे कौन लगाता है। लेखक कहते हैं कि लोग जो है जब हमारा कोई राष्ट्रीय पर्व होता है तो सभी दिशाओं से, ठीक है, सभी दिशाओं से, पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिण सभी दिशाओं से लोग जो है आते हैं, नंगे नंगे पांव आते हैं लोग, नंगे-बूचे नरकंकाल। आपने देखा होगा कि 26 जनवरी 15 अगस्त के दिन एकदम जहां भी हम लोगों का ध्वजतोलन होता है वहां पे लोग आते हैं और गरीबी के कारण ऐसा लगता है कि वो एकदम कंकाल हो गए हैं, शरीर में कुछ है नहीं, ठीक है, ऐसी स्थितियां होती हैं। तो वही लेखक कहते हैं कि पूरब-पश्चिम से आते हैं नंगे-बूचे नरकंकाल, सिंहासन पर बैठा उनके तमगे कौन लगाता है। पता नहीं ये कौन है कि यहाँ जनता भूखों से मर रही है, उनको पहनने के लिए कपड़े नहीं है, वो नंगे पांव है, और पता नहीं कौन है ये कि जो गरीब किसानों की कमाई खा रहा है, तमगे लगवा रहा है। तमगे लगवा रहा है मतलब मेडल लगवा रहा है, ठीक है, तमगा का मतलब होता है मेडल। तो पता नहीं ये कौन है जो गरीबों का मेडल जो है वो खुद अपना ले रहा है, गरीबों की जो चीजें हैं उसको हड़प रहा है। ये है आखिर कौन जो सिंहासन पे बैठा हुआ है। ओके, कौन-कौन है वह जन-गण-मन, अधिनायक वह महाबली। कौन है वो? वो जन-गण-मन कौन है? वो अधिनायक कौन है? वो महाबली कौन है जिससे पूरी की पूरी जनता जो है जिससे डरी हुई है? वो अधिनायक कौन है? वो महाबली कौन है? डरा हुआ मन बेमन जिसका, डरा हुआ मन बेमन जिसका बाजा रोज बजाता है। पता नहीं ये अधिनायक कौन है जिसका हमारा मन ना चाहते हुए भी, ना चाहते हुए भी, डरा हुआ मन बेमन जिसका, बेमन मन नहीं चाहता है, मन के ना चाहते हुए भी लोग डरे हुए हैं, सहमे हुए हैं, जिसका बाजा रोज बजाता है, लेकिन लोग फिर भी उसकी गुणगान कर रहे हैं। पता नहीं ये महाबली कौन है, पता नहीं ये अधिनायक कौन है। ओके, तो ये थी कविता। Okay, thank you so much for watching this video. Okay, share करना इस वीडियो को भाई, जितने ज़्यादा व्यू हमारे पास आएंगे हम समझेंगे कि आपका उतना ज़्यादा सपोर्ट हमको मिल रहा है। ओके, और हमारे टेलीग्राम से आप जुड़ो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है।